Class 11 chapter number 19 arithmetic progression RD Sharma exercise 19.5 का एग्जाम्पल नंबर वन है। If A B C are in A P, prove that the following are also in A P. Prove that the following are also in A P. हमें क्या दिखाना है कि अगर ये चीज़ ए पी में है नो तो ये भी ए पी में होगा। तो हम ना यहाँ पे दो तरीके से प्रूफ करते हैं। कैसे करते हैं दो तरीके से प्रूफ? अगर हमको ऐसा दे रखा हो, आप पहचान लो कि क्वेश्चन आपसे क्या पूछा जाएगा कि कभी भी कोई एक एपी दे रखा हो कि हाँ ये वाला जो सीक्वेंस एपी में है, और फिर दूसरा आपको बोला हो कि हाँ आपको प्रूफ करो कि दूसरा जो सीक्वेंस है, मतलब आप देखो ये वाला जो सीक्वेंस हमें दिया हुआ है कि एपी में है, हमें प्रूफ करना है कि ये वाला एपी में होगा, यही प्रूफ करना। जब भी ऐसा केस बने उस केस में ना हमारे पास दो तरीके होते हैं प्रूफ करने के, दो तरीके होते हैं। कौन से दो तरीके होते हैं? एक, एक तो आप यहाँ से चलो और यहाँ पहुँच जाओ, सीधा सीधी हो जाएगा, ठीक है। आप यहाँ से चलो यहाँ पहुँच जाओ। और दूसरा, जब आप यहाँ से चलो और यहाँ पे ना पहुँच पाओ, ऐसा भी तो हो सकता है। अब जैसे यहाँ पे आप देखो, क्या A plus B plus C को आप हम हमने कुछ प्रॉपर्टीज पढ़ी हैं कि अगर हम ऐड कर दें एपी में, अगर हम कोई कांस्टेंट नंबर से ऐड करें तो वो फिर भी एपी में रहता है। तो ये सारे मतलब कुछ इस ऐसे मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, हम इन सारे प्रॉपर्टी का यूज करके यहाँ तक पहुँचेंगे, लेकिन ज़रूरी नहीं कि हर बार पहुँच पाए, बहुत मुश्किल होता है यहाँ से पहुँच पाना, हर केस में हम पहुँच नहीं पाते हैं। जैसे इस केस में आप देखो हम नहीं पहुँचने वाले हैं यहाँ तक, अगर आप यहाँ से चलोगे तो यहाँ पे नहीं पहुँच पाओगे, कोशिश कर लेना आप नहीं पहुँच पाओगे। आप मेरी बात मत मानना, आप कोशिश कर लेना यहाँ से यहाँ तक पहुँचने की, ठीक है। तो इस केस में कैसे करेंगे भैया, जब हम यहाँ से यहाँ तक नहीं पहुँच पाएंगे तब हम क्या करेंगे ना कि यहाँ से यहाँ तक पहुँचेंगे, यहाँ से यहाँ। अगर किसी भी दो, दो पर्सन को मिलना हो तो क्या हो सकता है कि आप उसके पास चले जाओ या फिर वो आपके पास आ जाए। दूसरा हो सकता है कि बीच में बात करें, लेकिन यहाँ बीच वाले कोई बात होने वाली नहीं क्योंकि हमको मीटिंग तो करनी नहीं है ना, तो इसलिए ये यहाँ पर पहुँच जाओ, यहाँ से यहाँ पहुँच जाओ, तो यहाँ से यहाँ भी पहुँच सकते हो। कैसे पहुँचोगे आप देखो, तो इस केस में हम यहाँ से यहाँ तक तो नहीं पहुँचने वाले, तो हम क्या करेंगे कि ये वाला जो चीज़ है B plus C, C plus A, A plus B, ठीक है। तो हमको यही प्रूफ करना है ना कि ये पूरा जो चीज़ है हमारे पास वो एपी में होना चाहिए, ये जो सीक्वेंस है वो एपी में होना चाहिए, हमको ये प्रूफ करना। तो कोई भी सीक्वेंस हम जैसे रैंडमली ले लेते हैं कि एक्स वाई जेड हमारे पास कोई सीक्वेंस है, ठीक है। हम इसको कब बोल सकते हैं कि ये एपी में होगा? भैया हम तब बोल पाएंगे ना ये एपी में होगा जब इसका कॉमन मतलब इसका डिफरेंस सेम होगा। मतलब सेकेंड टर्म को फर्स्ट टर्म से माइनस करो, थर्ड टर्म को सेकेंड टर्म से माइनस करो, जेड माइनस वाई, इन दोनों का डिफरेंस, मतलब ये डिफरेंस अगर सेम आ जाता है तो ये जो सीक्वेंस होगा वो एपी में हो जाएगा। तो एपी में होने के लिए क्या होना चाहिए कि डिफरेंस सेम होना चाहिए, सेकेंड टर्म का डिफरेंस फर्स्ट टर्म के साथ, थर्ड टर्म का डिफरेंस सेकेंड टर्म के साथ, और सो ऑन, जितने भी नंबर ऑफ टर्म्स रहे वैसे ही। तो उसी तरह से ये एपी में होने के लिए क्या होना चाहिए कि सी प्लस ए इन दोनों का डिफरेंस इक्वल होना चाहिए इन दोनों के डिफरेंस से में, ठीक है, कुछ इस तरह से, ठीक है, इन दोनों का डिफरेंस इक्वल होना चाहिए इन दोनों के डिफरेंस, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारे पास, मतलब आप देखो ये एपी में होगा कब, इफ अगर डिफरेंस इक्वल हो जाता है, ठीक है। तो हम इसी चीज़ को लिख रहे हैं, that is इसी चीज़ को हम थोड़ा सा सॉल्व करके लिख रहे हैं, C plus A minus B minus C which is equal to A plus B minus C minus A. अब देखो सी से सी कैंसल और ए से ए कैंसल, तो इसी को हम आगे लिख रहे हैं कि A plus B equal B minus C. मतलब ये जो चीज़ है वो एपी में होगा कब, जब कुछ ऐसा हो जाए। इसको और थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं हम, तो इस बी को आप इधर ले आओ और इस ए को इधर शिफ्ट करोगे ना, तो मतलब इस सी को इधर ले आओ, इस बी को इधर, तो A plus C equal to two B. मतलब ये चीज़ एपी में होगा कब, जब A C equal to two B होगा। अच्छा, आप आपने प्रॉपर्टी पढ़ा है कि अगर कोई भी तीन नंबर एपी में हो तो ऐसा रिलेशन बनता है, अगर तीन नंबर ए बी सी अगर एपी में हो तो रिलेशन क्या बनता है कि बीच वाले को टू से मल्टीप्लाई करो, वो इक्वल होगा इन दोनों के सम के, मतलब इन टर्म के सम के, मतलब कुछ ऐसा रिलेशन बनता है। अगर यहाँ पे ए बी सी अगर एपी में है तो रिलेशन हमारे पास बनता है two B equal to A plus C. तो क्या होना चाहिए, मतलब इससे ये पता चल रहा है कि A B C are in A P, मतलब इससे पता चल रहा है A B C are in A P. तो आप देखो यहाँ से हम चले थे, मतलब दिस सीक्वेंस विल बी, यहाँ पे आप और अच्छे से लिखो, will be in A P. ये चीज़ ए पी में होगा कब होगा, जब डिफरेंस सेम हो जाए, और उसी को हमने सॉल्व करते गए करते गए, तो ये जो है, ये जो सीक्वेंस है एपी में होगा इफ अगर A B C A P में हो, अगर A B C A P में होगा तो ये भी एपी में होगा। तो आप देखो ना, हमें ये थोड़े, हमें अगर A B C A P में होता तो ये एपी में हो जाएगा। तो आप देखो ना, ए बी सी तो एपी में था ना, ये तो गिवन ही था हमारे पास, तो इसलिए ये एपी में हो गया, ठीक है। तो दस B plus C, C plus A, A plus B are in A P. क्यों एपी में हुआ, मैं वो शॉर्ट में फिर से रिवीजन करा देता हूँ। आप देखो कोई भी सीक्वेंस एपी में कब होता है, तो हम देखो ये वाला जो सीक्वेंस एपी में होगा कब, इफ ए बी सी अगर एपी में होगा तो आप देख लो ए बी सी तो हमें दिया ही हुआ था ना कि एपी में, तो इसलिए एपी में हो जाएगा। ठीक है, तो आप देखो एक बार, आई होप आपको समझ आया होगा। सेकेंड पार्ट है कि हमें ये प्रूफ करना है ना कि ए बी सी अगर एपी में है तो ये भी एपी में होगा। तो आप देखो फिर से सोचो कि हम कैसे प्रूफ करेंगे। हमारे पास दो मेथड थे, एक तो यहाँ से आप यहाँ पहुँचो या फिर यहाँ से यहाँ पहुँचो, दो तरीके थे हमारे पास। तो आप देखो यहाँ से तो हम यहाँ पे नहीं पहुँच पाएंगे, आप कुछ भी कर लो यहाँ से तो यहाँ नहीं पहुँच पाएंगे, तो फिर हम यहाँ से यहाँ पहुँचेंगे। आप देखो सॉल्व करके ना यहीं आ जाएंगे। अगर कभी भी क्वेश्चन ऐसा आ जाए ना कि जैसे यहाँ पर आप देखो A B C A P में है तो आप प्रूव करो ये ए पी में, तो आप इसको थोड़ा सा सॉल्व करो देखना यही आ जाएगा, तो बस प्रूफ हो जाएगा। तो कर लो, तो ये हो जाएगा A square B C B square C plus A C square A plus B will be in A P, मतलब ये जो चीज़ है वो ए पी में होगा कब, इफ डिफरेंस सेम हो, मतलब सक-, इन दोनों का डिफरेंस इन दोनों डिफरेंस के, मतलब इन दोनों टर्म के डिफरेंस के इक्वल हो जाए, मतलब B square C plus A minus A square B plus A which is equal to इन दोनों का डिफरेंस, मतलब ये दोनों का डिफरेंस इन दोनों के डिफरेंस के इक्वल आए, कुछ ऐसा, तो बात बन जाएगी। ये जो अगर डिफरेंस सेम आ जाता है तो एपी में हो जाएगा। और फर्दर हम इसी चीज़ को सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा B square C plus B square A, अंदर मल्टीप्लाई करो minus A square B minus A square C, ठीक है। फिर C square A plus C square B minus B square C minus B square A, ठीक है। कुछ कैंसिल हो रहा है तो आप कैंसिल कर दो, मुझे नहीं लग रहा कुछ कैंसिल हो रहा है, फिर भी देख लेते हैं एक बार हम। सी स्क्वायर बी स्क्वायर नहीं, कुछ भी कैंसिल नहीं हो रहा।
तो आप देखो इन दोनों को साथ में रख लो, इन दोनों में सी कॉमन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा b square minus a square c. हम इसी चीज़ को सॉल्व कर रहे हैं बस, ठीक है। इन दोनों में क्या कॉमन है, इन दोनों में ए बी कॉमन है, तो ये हो जाएगा बी माइनस ए, ए। अब देखो इन दोनों में ए कॉमन है, तो ये हो जाएगा c square minus b square a, और इन दोनों में बी सी कॉमन है। एक मिनट, अगर हम इसमें से नहीं प्लस कॉमन होगा, ए बी कॉमन होगा ना सिर्फ, तो बी माइनस ए आ जाएगा। अब आप देखो इन दोनों में हम सी बी ये बी बी सी कॉमन कर लेते तो क्या आ जाएगा, सी माइनस बी आ जाएगा। तो दैट इज, अब आप यहाँ पे a square minus b square का फॉर्मूला लगा दो। A square minus b square का फॉर्मूला होता है a minus b into a plus b, तो ये हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे b square minus a square है, तो ये हो जाएगा b minus a into b plus a into c और a b b minus a which is equal to, यहाँ पे भी a square minus b square का फॉर्मूला, तो c minus b into c plus b और ए माइनस बी सी इधर हो जाएगा सी माइनस बी, ठीक है। अब आप देखो इन दोनों में क्या कॉमन है, इन दोनों में बी माइनस ए कॉमन है, तो बी माइनस ए कर लिया हमने बाहर, पीछे बचा b plus a into c और प्लस ए बी। इन दोनों में कॉमन है c minus b, c minus b हमने कॉमन कर लिया, यहाँ पे प्लस बी सी ही कॉमन करा हमने और कुछ भी नहीं करा है, ठीक है। तो हो जाएगा c plus b into a plus b c, तो that is if b minus a, आप अंदर मल्टीप्लाई करो b c a c a b which is equal to c minus b, ये हो जाएगा c a plus b a plus b c, ठीक है। अब नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। तो आप देखो ये पूरा टर्म और ये पूरा टर्म तो कैंसिल हो जाएगा। देखो C A A C, B A है A B, B C B C है, तो इसलिए ये पूरा टर्म तो कैंसिल हो गया, पीछे रह गया B minus A equal to C minus B. तो आप देख लो अगर ये चीज़ होने वाला है तो हमारे पास फिर आगे क्या होने वाला है, इस बी को इधर लाओ तो B plus B two A B, B plus B two B और इसको इधर तो सी प्लस ए, ठीक है। तो आप देख लो अगर कोई तीन नंबर एपी में हो तो आपको याद हो, अगर कोई तीन नंबर एपी में हो तो रिलेशन ये बनता है। तो क्या हो जाएगा कि if A B C are in A P, तो अब देखो आप कहाँ से चले थे, हमको ये प्रूफ करना था कि ये एपी में होना चाहिए। अगर इसको एपी में होना है ना तो उसके लिए if this will be in AP if A B C are in AP. अगर A B C A P में होता है तो ये वाला एपी में हो जाएगा, कोई शक की बात नहीं है। तो ए बी सी तो एपी में है ना, तो इसलिए वो भी एपी में हो जाएगा। दस लिख दो, दस दस A square B plus C, B square C plus A, C square A plus B are in A P, are in A P, ठीक है। नेक्स्ट थर्ड पार्ट हमारा, इसी क्वेश्चन का थर्ड पार्ट है one upon square root of B plus square root of C, one upon square root of C plus square root of A, फिर है one upon square root of A plus square root of B. हमको दिखाना है कि अगर A B C A P में होगा तो इसको प्रूफ करना है कि ये भी हमारे पास एपी में होने वाला है। तो कैसे करेंगे, तो आप देख लो, अगर ये आप क्या सोच रहे हो कि यहाँ से चलोगे यहाँ पहुँच जाओगे, नहीं पहुँच पाओगे, मुश्किल है थोड़ा, मुश्किल क्या बहुत मुश्किल है, नामुमकिन जैसी बात हो जाएगी। यहाँ से आप यहाँ पे कैसे पहुँच पाओगे, नहीं पहुँच पाओगे ना, तो फिर क्या करोगे, यहाँ से चलोगे यहाँ पहुँचोगे। तो इस केस में क्या होता है ना कि हम यहाँ से जब भी चलते हैं ना तो ऐसा कुछ होने वाला है कि ये बन जाएगा। हम अगर आप देखो दो, हमने दो पार्ट करी अभी तक, हमने यहाँ से चला, क्या करा हमने, कुछ भी तो नहीं करा। ये चीज़ एपी में होगा कब, जब डिफरेंस सेम होगा, यही बोला हमने। उसके बाद जस्ट सॉल्व करा और देखा तो ये आ गया। उसी तरह से हमने इस पार्ट में भी करा कि हम बोले कि ये वाला जो सीक्वेंस है एपी में होगा अगर डिफरेंस सेम हुआ तो। आगे सॉल्व करा, पता चला कि ये तो यही था यार। तो बस यहाँ पे भी यही होने वाला है। ये सब क्वेश्चन में ज़्यादा कुछ भी नहीं होता, बस हम थोड़ा सा बातें समझनी होती है, बाकी तब हो जाता है, ठीक है। तो अब हमें दिखाना है कि ये वाला चीज़ एपी में होने वाला है। तो वही कहानी, एक ही जैसे काम करने हैं हमें कि लिख लो कि one upon square root of B plus square root of C, one upon square root of C plus में square root of A, one upon square root of A plus square root of B will be in AP, मतलब ये चीज़ हमारे पास एपी में होगा, will be in AP, in भी लगा लो, will be in AP if, कब, जब डिफरेंस सेम होगा, सेकेंड टर्म का डिफरेंस फर्स्ट के साथ इक्वल होगा, थर्ड का डिफ-, मतलब इन, मतलब इन दोनों का डिफरेंस इन दोनों के डिफरेंस के इक्वल आ जाए तो एपी में हो जाएगा, ठीक है। तो कर लो one upon square root of C plus square root of A minus one upon square root of B plus square root of C which is equal to इन दोनों का आप डिफरेंस करो, तो ये हो गया one upon square root of A plus square root of B minus ये one upon square root of C plus square root of A.
अब आप यहाँ पे एलसीएम ले लो तो दैट इज़ कर दो। अब देखो सॉल्व कर रहे हो ना, मतलब इसी चीज़ को ना फर्दर सॉल्व कर रहे हो, इसलिए हमने दैट इज़ लगा दिया और कुछ भी नहीं करा है, ठीक है। तो आप एलसीएम ले लो, तो एलसीएम में क्या आ जाएगा, इन मतलब इसको आप इधर मल्टीप्लाई करो, इसको इधर, तो square root of b plus square root of c minus square root of c plus square root of a, और अपॉन में इन दोनों का product square root of c plus square root of a into square root of b plus square root of c which is equal to इसको इधर इसको इधर, तो ये हो जाएगा square root of c plus square root of a minus square root of a plus square root of b upon में इन दोनों का product square root of a plus square root of b into square root of c plus square root of a, ठीक है। फिर हम इसको आगे सॉल्व कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा square root of b plus square root of c, अब माइनस को अंदर मल्टीप्लाई करो, ये हो जाएगा minus square root of c minus square root of a upon इन दोनों का प्रोडक्ट करो, तो ये हो जाएगा square root of B C. अब देखो आपने प्रॉपर्टी पढ़ा होगा, अगर ए का पावर एम है इंटू बी के पावर एम करोगे ना, तो इन दोनों को एक ही पावर में कर सकते हो, ए बी होल की पावर एम, कुछ इस तरह से, ठीक है। तो स्क्वायर रूट ऑफ सी मतलब square root of c into square root of b, तो आप इन दोनों का स्क्वायर रूट एक में ही कर दिया हमने, ठीक है। उसी तरह से square root of c into square root of c square root of c square, तो मतलब सी, फिर square root of a b plus square root of a b. ओहो, हमने इतना सॉल्व क्यों करा है मैंने। अब देखो ना, square root of c plus square root of a, ये तो कैंसिल हो जाएगा ना, तो पीछे क्या रह गया, पीछे रह गया सिर्फ square root of b plus square root of c which is equal to, यहाँ पे भी square root of c plus square root of a, अंदर माइनस को मल्टीप्लाई करो minus square root of a minus square root of b upon square root of a plus square root of b, तो ये हो जाएगा square root of a plus square root of b, तो इससे ये कैंसिल, इससे ये कैंसिल, तो ये हो जाएगा square root of b minus square root of a upon square root of b plus square root of c which is equal to square root of c minus square root of b upon में ये हो जाएगा square root of a plus square root of b. अब आप क्या करो, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, इसको इधर, इसको आप इसको इधर, इसको इधर, तो ये हो जाएगा square root of b minus square root of a into, आप इसको पहले लिख लो, ये हो जाएगा square root of b plus square root of a which is equal to square root of c minus square root of d into, इसको पहले इसको बाद में, square root of c in plus square root of d, ठीक है। यहाँ पर आप b मतलब a minus b into a plus b का फॉर्मूला लगा दो। A minus b into a plus b का फॉर्मूला होता है a square minus b square, तो ये हो जाएगा स्क्वायर रूट ऑफ बी का whole square minus square root of a का whole square which is equal to, यहाँ पे भी सेम हो जाएगा स्क्वायर रूट ऑफ सी का whole square minus square root of d का होल स्क्वायर। तो अब देखो ये स्क्वायर से ये रूट कैंसिल, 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 तो ये हो जाएगा b minus a which is equal to c minus a, that is if. तो अब देखो यहाँ पे ए ना, यहाँ पे दो ए आ गए ना, वो यहाँ पे बी है हमारे पास, ये बी है, वही मैं सोचा ये गलती कैसे हो गई, ये बी है, ठीक है। इस बी को आप इधर लेके आओ, ये हो जाएगा two b which is equal to a plus c. तो आपको पता है, अभी मैंने आपको बता यहाँ पे दिखाया कि अगर कोई भी तीन नंबर एपी में हो तो रिलेशन क्या बनता है, अगर तीन नंबर एपी में हो ना तो रिलेशन बनता है two b equal to a plus c. अगर ये इम्प्लाई और ब्रेक इम्प्लाई होता है, अगर ये तीन नंबर मतलब ऐसा कुछ रिलेशन बन रहा है तो ए बी सी जो होंगे वो एपी में होगा, ठीक है। तो if A B C are in A P, तो ये वाला जो सीक्वेंस है वो एपी में होगा कब, अगर A B C A P में होगा। तो आप देख लो क्वेश्चन में हमने दिया हुआ था कि A B C A P में है, तो हेंस प्रूफ हो गया। A B, A B C A P में हुआ, ये इम्प्लाई कर गया कि ये भी एपी में है। तो लिख लो अब यहाँ पे दस दस one upon square root of B plus square root of C, one upon square root of C plus square root of A, one upon square root of A plus में square root of B are in A P, are in A P. ठीक है, तो आप देखो एक बार, फिर हम आगे बढ़ते हैं। सेम क्वेश्चन का फोर्थ पार्ट है कि मतलब हमें, हमें प्रूव करना है कि ये एपी में है जब A B C A P में है। ठीक है, वही क्वेश्चन नंबर वन का फोर्थ पार्ट है ये। तो आप देखो अभी तक हमने ना यहाँ से यहाँ, मतलब यहाँ से यहाँ गए थे, इस बार ना हम यहाँ से यहाँ आने वाले हैं। ठीक है, आप वैसे भी जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब हम इजली हम यहाँ से जब भी यहाँ जाएंगे ना तो इजली वे में हो जाता है। ठीक है, अगर पॉसिबल है तो, जो कि पॉसिबल है यहाँ पर। हमको यही प्रूफ करना है ना कि ये एपी में है। तो आप देखो A B C, A B C are in A P, A B C हमारे पास क्या है, एपी में है, A B C A P में है। अच्छा, आपने प्रॉपर्टी पढ़ा होगा कि अगर कोई सीक्वेंस एपी में है और उसमें अगर हम कांस्टेंट चीज़ से डिवाइड करें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कांस्टेंट चीज़ से अगर हम डिवाइड करें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो हम क्या करते हैं, पूरे एपी में ए बी सी से डिवाइड कर देते हैं। अब देखो ए बी सी से डिवाइड कर दो, ये फिर भी एपी में ही रहेगा। बस कंडीशन ये होना चाहिए ना कि आप जिस डिवीज़न के केस में कंडीशन ये होना चाहिए कि जो आप, जिस चीज़ से आप डिवाइड कर रहे हो ना वो ज़ीरो ना हो। तो यहाँ पे ए बी सी ज़ीरो नहीं होने वाला। क्यों नहीं होने वाला? क्योंकि अगर, अगर ए बी सी ज़ीरो होता तो फिर हमें प्रूफ थोड़ी करना पड़ता। ठीक है, अगर ए बी सी ही ज़ीरो होता तो फिर क्या ही दिक्कत होता, फिर तो प्रूफ ही नहीं, बात ही नहीं बनना था, इसलिए वो ज़ीरो नहीं होने वाला। ठीक है, तो इसलिए ऑब्वियस सी बात होगी कि वो ज़ीरो नहीं होना। तो आप देखो हमने क्या करा है, डिवाइडिंग बाय ए बी सी। ठीक है, हमने ए बी सी से डिवाइड कर, हम कर सकते हैं ना, क्योंकि हमने प्रॉपर्टी पढ़ी कि अगर हम किसी भी कांस्टेंट टर्म्स कांस्टेंट चीज़ से अगर हम डिवाइड करते हैं हर टर्म को एपी में, हर टर्म को ये भी बात ध्यान में रखना है कि हमें हर टर्म को डिवाइड करना है उस कांस्टेंट चीज़ से, तो कोई चेंज नहीं पड़ता, वो फिर भी एपी में ही होता है। तो अब देखो ए से ए कैंसिल हो जाएगा, बी से बी और सी से के सी, तो ये हो जाएगा ए अपॉन में बी सी, मतलब वन अपॉन में बी सी, वन अपॉन में ए सी, वन अपॉन में A B are in A P. मतलब अगर A B C A P में है तो one upon B C, one upon A C, one upon A B भी ए पी में होगा। तो अब देखो हमको यही तो प्रूफ करना था, प्रूफ हो चुका है, ठीक है। तो बस ये छोटा सा प्रूफ था, आप वैसे भी जा सकते थे, कोई दिक्कत नहीं था हमारे पास। नेक्स्ट फिफ्थ पार्ट है one upon A into one upon B one upon C, फिर B into one upon C plus one upon A, फिर है C into one upon A plus one upon B, ठीक है। नेक्स्ट हमको ये प्रूफ करना है कि ये जो सीक्वेंस है वो एपी में होगा, कब, जब A B C A P में होगा, ठीक है। तो इस बार भी ना हम बना सकते हैं ये, यहाँ से अगर हम यहाँ पहुँचने की कोशिश करें तो पहुँच सकते हैं, इस बार भी मुमकिन है हमारे पास। कैसे पहुँचेंगे आप वो देखो बस। तो अब देखो हम कैसे प्रूफ करेंगे, हमें ये प्रूफ करना ना कि जबकि हमें दिया हुआ है कि A B C A P में, तो अगर A B C are in A P, तो अगर हम किसी भी कांस्टेंट चीज़ से डिवाइड करेंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर हम सारे टर्म में ए बी सी से डिवाइड कर दें, ए बी सी, तो कोई भी फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। हमने प्रॉपर्टी पढ़ा है कि अगर कोई भी सीक्वेंस ए पी में है, अगर हम उस हर टर्म में एक कांस्टेंट से डिवाइड करें, कंडीशन बस इतना हो होता है कि वो ज़ीरो नहीं होना चाहिए, तो फिर भी वो एपी में होता है। तो हमने कांस्टेंट से डिवाइड करा और हर टर्म को करना है, ये कंडीशन रहता है कि हर टर्म को करना है हमें, ऐसा नहीं कि इसको करा इसको नहीं करा, ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है। तो इस बात का हमें थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो ये हो जाएगा one upon B C, one upon A C, one upon A B are in A P, तो इसलिए ये भी ए पी में होने वाला। और हमने फिर और भी प्रॉपर्टीज़ पढ़ी हैं कि अगर हम किसी ए पी में एक कांस्टेंट टर्म से हर टर्म को मल्टीप्लाई करें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो फिर भी ए पी में ही रहता है। तो हम एक चीज़ से मल्टीप्लाई करें, A B plus B C plus C A से हमने मल्टीप्लाई कर दिया सारे को, तो कोई चेंज नहीं होगा, फिर भी ए पी में रहेगा, ठीक है, क्योंकि कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करें ना। आपको ध्यान रखना है कि ए बी सी भले हमें यहाँ पे नहीं पता, लेकिन वो है कांस्टेंट होगा ना, एक रियल नंबर ही तो होगा ना, तो बिल्कुल हम कर सकते हैं।
A B are in A P, इसलिए ये चीज़ है हमारे पास ए पी में रहने वाला है। अच्छा, हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, अब देखो इसको इसके नीचे, इस, इसको इसके नीचे, इसको इसके नीचे, इसको इसके नीचे, ठीक है। इसको आप इसके नीचे भेजोगे तो ए बी अपॉन में बी सी प्लस इसको इसके नीचे बी सी अपॉन में बी सी, इसको इसके नीचे सी ए अपॉन में बी सी। उसी तरह से इसको इसके नीचे ए बी अपॉन में सी ए, इसको इसके नीचे बी सी अपॉन में सी ए, फिर इसको इसके नीचे सी ए अपॉन में सी ए। अब अब इसको इसके नीचे ए बी अपॉन में A B, A B C upon में ए बी, और इसको इसके नीचे सी ए अपॉन में ए बी। अभी तो हमने कुछ भी नहीं करा तो ए पी में ही रहेगा। फिर ये बी सी से बी सी कैंसिल, अब देखो ये बी से बी कैंसिल, ए अपॉन में सी, यहाँ से हमारा सी से सी कैंसिल, ए अपॉन में बी प्लस वन। उसी तरह से यहाँ सी ए से सी ए कैंसिल हो गया, ए से ए कैंसिल होगा, बी अपॉन में सी, ये सी, सी से C cancel, B plus A और प्लस वन। उसी तरह से यहाँ पे ए बी से ए बी कैंसिल हो जाएगा तो वन प्लस यहाँ पे बी बी कैंसिल होगा तो सी अपॉन ए प्लस ये हो जाएगा सी अपॉन में B are in A P. अब आप देखो कि कहीं पे भी आपको वन नज़र आ रहा है कि वन नज़र नहीं आ रहा, तो हमने पढ़ा है कि अगर हम पूरे ए पी में किसी कांस्टेंट से सब्ट्रैक्ट करें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो ए पी में ही रहता है। तो हमने क्या करा, हम वन से सब्ट्रैक्ट कर दे रहे हैं पूरे को, तो वन हट जाएगा तो क्या बचेगा, A A C upon A upon B, B upon C plus B upon A, C upon A plus C upon B are in A P. ठीक है, अब आप दो, इन दोनों में ए कॉमन है, क्या कॉमन है, ए कॉमन है, तो आप ए को कॉमन कर लो, ए को कॉमन करोगे one upon C plus one upon B, इन दोनों में बी कॉमन है तो ये हो जाएगा one upon C plus one upon A, और इन दोनों में सी कॉमन है तो वन अपॉन ए प्लस में one upon B are in A P. तो ये चीज़ ए पी में होगा। तो आप देखो आप कहाँ से चले थे, हम चले थे A B C A P में था, हम वहाँ से चले थे और प्रूफ कर दिया कि ये ए पी में है, तो हो गया हमारा प्रूफ। ठीक है, तो आप देख लो एक बार, फिर हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सिक्स्थ पार्ट है हमारे पास, सिक्स्थ पार्ट है बी प्लस सी का whole square minus A square C plus A का whole square minus B square, और फिर है ए प्लस बी का whole square minus C square. ये है।
हमें प्रूफ करना है कि ये चीज़ एपी में होगा कब, जब A B C A P में होगा। अगर A B C A P में है तो हमें प्रूफ करना है कि ये भी एपी में होगा। कैसे करेंगे आप सोचो, सोचो हम कैसे करेंगे। तो आप क्या सोच रहे हो कि यहाँ से चलोगे यहाँ पहुँच जाओगे, पहले आप ये सोचो। आप देखो ये, ये, ये हम यहाँ पे हमने कैसे करा कि यहाँ से चले और जो लाना था ला दिए। इसको आप ऐसे भी प्रूव कर सकते हो। तो ये मैंने कब कहा कि हम ऐसे नहीं कर सकते कि इन दोनों का डिफरेंस इफ वाला कंडीशन लेके कि ये चीज़ एपी में होगा कब, इफ अगर ये चीज़ एपी में होने वाला है, मतलब इन दोनों का डिफरेंस इक्वल हो जाए इन दोनों के डिफरेंस के। तो अगर आप ऐसा सोच रहे हो बिल्कुल आप कर सकते हो, नो डाउट आप ऐसा नहीं कर सकते, लेकिन ना इस सब में एक दिक्कत क्या आ जाती है ना कि फिर आप अटक जाओगे। B plus C one upon A, मैं आपको बताता हूँ कहाँ पे अटकोगे आप, minus A upon C which is equal to C upon A plus C upon B minus B upon C minus B upon A. अब सोचो क्या करोगे, कुछ कैंसिल हो रहा तो कर दो। हम्म, कुछ कैंसिल तो हो नहीं रहा। बिल्कुल आप ऐसे भी प्रूफ कर सकते हो। कैसे करना होगा, बस आपको इन दोनों को साथ में रख लो। आप देखो इन दोनों में वन बाई सी कॉमन है तो ये हो जाएगा बी माइनस ए, और इन दोनों में क्या कॉमन है, इन दोनों में क्या कॉमन, कुछ है कॉमन? बिल्कुल कुछ कॉमन नहीं है, कुछ भी कॉमन नहीं है हमारे पास। हाँ एक चीज़ है ना, इसको इधर मल्टीप्लाई करो, इसको इधर कर लो, B square minus A square upon में ए बी। उसी तरह से इन दोनों में ए कॉमन है तो one by A C minus B, और आप कर लेना प्लस में यहाँ पे करोगे C square minus B square upon में बी सी हो जाएगा। ठीक है, थोड़ा गंदा सा हो गया लेकिन आप ऐसे ही कर लेना। ठीक है, ट्राई करना आप एक बार, हो जाएगा। आप ऐसे कर लेना, हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। ठीक है, फिर नेक्स्ट में यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर थे हम, तो हमें ये बताना था ना कि ये चीज़ एपी में है, मतलब ये एपी में होगा, तो यहाँ से तो हम यहाँ पे नहीं पहुँच पाने वाले, मतलब यहाँ से हम यहाँ पे नहीं आ पाएंगे, नहीं आ पाएंगे, बिल्कुल भी नहीं आ पाएंगे। तो फिर यहाँ ही से जाना पड़ेगा, मतलब चलो भाई हम ही चलते हैं। तो क्या करेंगे, लेके चलते हैं बी, ये चीज़ एपी में होगा कब, इफ, अब इस बार हम डायरेक्ट करते हैं, if इफ जब इन दोनों का डिफरेंस, सेकेंड टर्म का डिफरेंस फर्स्ट के साथ, मतलब इन दोनों का difference c plus a whole square minus b square minus b plus c का whole square minus of a square equal हो जाए इन दोनों के डिफरेंस, थर्ड टर्म का डिफरेंस सेकेंड के साथ, इन दोनों के डिफरेंस के इक्वल, इन दोनों का डिफरेंस इन दोनों के डिफरेंस के इक्वल आ जाए तो हो जाएगा एपी में। एपी का कंडीशन ही यही होता है कि डिफरेंस सेम आना चाहिए, ठीक है। देखो अगर, अगर हमें बोला होता है चेक करो, आप बताओ कि ये एपी में है कि नहीं है, तो हम कैसे चेक करते हैं, देखते हैं कि इन दोनों का difference three minus two one, इन दोनों का difference five minus three two, हाँ भैया ये एपी में नहीं है क्योंकि डिफरेंस सेम नहीं है, ऐसे ही करते हैं ना, तो यहाँ पे भी हम ऐसे ही करने वाले हैं, ठीक है। बस हम यहाँ पे कांस्टेंट होता है इसलिए हम इफ़ नहीं लिखते हैं, तो ये चीज़ इफ़ हम ऐसा भी तो लिख सकते हैं, इफ़ इनका डिफरेंस सेम होगा, तो देख रहे हैं कि डिफरेंस सेम नहीं है तो एपी में नहीं है। उसी तरह से हम बोल रहे हैं कि ये चीज़ एपी में होगा इफ़ अगर डिफरेंस सेम है तो, ठीक है। बस तो a square a plus b का whole square minus c square minus ये हो जाएगा सी प्लस ए का whole square minus b square. तो इसको सॉल्व करो फर्दर, तो दैट इज इफ यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, फॉर्मूला लगा लो। अगर हम यहाँ पे फॉर्मूला लगाते हैं ए माइनस बी का फॉर्मूला, तो सारे में ए प्लस बी बन जाएगा ना, बहुत अच्छा। यहाँ पे आप क्या करो कि a square minus b square का फॉर्मूला लगा लो, a minus b into a plus b, ठीक है। यहाँ पे लगाओ पहले, तो ये हो जाएगा सी प्लस ए। अब देखो फॉर्मूले में क्या होता है, a square minus b square का फॉर्मूला होता है ए माइनस बी और इंटू में इन दोनों का सम। तो एक बार इन दोनों का सब्ट्रैक्ट करो तो ये आएगा, और फिर इंटू इन दोनों का एक बार प्रोडक्ट, मतलब फिर इन दोनों का सम, ठीक है। आई होप आपको समझ आया होगा। आप देखो a square minus b square क्या होता है, a square minus b square क्या होता है, a minus b into a plus b. एक बार इन दोनों का सम और इनटू में फिर इन दोनों का सब्ट्रैक्ट करके, तो इन दोनों का सम, अंदर वाले का दोनों का सम ये आया, और फिर एक बार इनटू अंदर वाले का सब्ट्रैक्शन, तो c plus a minus b. उसी तरह से यहाँ पर आने वाला है, एक बार इन दोनों का सब्ट्रैक्ट करके तो b plus c minus a into फिर इन दोनों को प्लस तो b plus c plus a ठीक है? विच इज़ इक्वल टू इन दोनों का, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करो। A प्लस बी ए यहाँ पे हमें a square minus b square लगा रहा है तो a square minus b square क्या होता है? ए माइनस बी इस पूरे को आप ए पढ़ो और ये बी तो ये हो जाएगा a plus b minus c into a plus b तो इन, ये हो जाएगा a plus b plus c minus ये पूरा हो गया ए ये हो गया पूरा बी तो a square minus b square तो a minus b c plus a minus b into इन दोनों का सम तो ये हो जाएगा ए प्लस बी मतलब c plus a plus b ठीक है? तो दैट इज़ इफ़ तो आप देखो इन a plus b plus c a plus b plus c तो a plus b plus c यहाँ से कैंसिल यहाँ से कैंसिल यहाँ से यहाँ यहाँ से। तो सारे में आप अगर कॉमन लोगे तो ए प्लस बी बाहर आ जाएगा सब सब में और कैंसिल हो जाएगा फिर। तो पीछे क्या रह जाएगा? C plus a minus b minus b plus c minus a कुछ ऐसा? और ये हो जाएगा a plus b minus c minus c plus a minus b ठीक है? फिर सॉल्व करो आगे, c plus a minus b अब माइनस को अंदर मल्टीप्लाई करो तो ये हो जाएगा minus b minus c plus a इससे ये कैंसिल इससे ये cancel which is equal to यहाँ पे हो जाएगा a plus b minus c अंदर मल्टीप्लाई करो माइनस सी ओ हमने ए ए को कैसे कैंसिल कर दिया? ये तो कैंसिल नहीं होगा ना। माइनस ए प्लस बी इस केस में ए और ए कैंसिल होगा। तो that is if two a minus two b equal two b minus two c तो सारे में तो टू कैंसिल हो जाएगा। तो पीछे बचेगा a minus b equal to b minus c हो गया, ख़त्म हो गया। इसको इधर ले आओ या फिर इसको इधर ले आओ, इसको इधर। तो a plus c equal to two b और अब मैंने आपको अभी बताया कि अगर तीन नंबर ए पी में हो, अगर A B C A P में हो तो रिलेशन क्या बनता है कि A B C are in A P यही रिलेशन बनता है ना। तो that is if A B C are in A P अब देखो हमें जहाँ पे पहुँचना था, हम पहुँच चुके हैं। मैंने आपको कब क्या बताया था कि अगर हम यहाँ से यहाँ से चले, ऐसा करके डिफरेंस दिखाएँगे इफ़ ये चीज़ ए पी में अगर डिफरेंस सेम होगा तो डिफरेंस को हम सॉल्व करके कहाँ पहुँचते हैं? यहीं पे पहुँचते हैं, जो हमें गिवन दिया हुआ। अगर वहाँ पे पहुँच जाते हैं तो एकदम सही कर रहे हैं, वरना कहीं पे गलती कर दी हमने। ठीक है?
तो आप देख लो अगर ये चीज़ एपी में होगा, ये जो सीक्वेंस हमारे पास एपी में होने वाला है, कब, अगर A B C A P में होगा तो ए बी सी तो हमें दिया हुआ था ना कि एपी में है, तो इसलिए दस ये भी एपी में हो जाएगा। दस बी प्लस सी का whole square minus A square, C plus A का whole square minus B square, A plus B का whole square minus C square are in AP. ठीक है, तो अब देख लो एक बार।